हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कोमा भारत सरकार देश की आर्थिक स्थिति पर बराबर गौर करती रही है। स्टॉप। मैंने संसद के अपने पिछले अभिभाषण में थोक दामों में थोड़ी कमी का उल्लेख किया था। स्टॉप। कमी की ओर का यह झुकाव फरवरी और मार्च के महीनों में और जोर से बढ़ गया। स्टॉप। कुछ अंश में यह सारे संसार में चीज़ों की कीमतों के पुनः समायोजन के कारण हुआ। स्टॉप। जो कमी 1950 में ही शुरू हुई थी कॉमा वह कोरिया में युद्ध आरंभ हो जाने के कारण कुछ रुक सी गई थी। स्टॉप। कोरिया में विराम संधि की आशा की झलक से कीमतों के पुनः समायोजन की यह प्रक्रिया जोर पकड़ गई है। स्टॉप। देश में अधिक उत्पादन होने से और उपभोक्ताओं द्वारा ऊंची कीमतों का अधिकाधिक विरोध किए जाने से इस पुनः समायोजन के झुकाव को और भी बल मिला है। स्टॉप। रुपए और साख संबंधी सरकारी नीति ने भी जो मुद्रास्फीति रोकने के विचार से आरंभ की गई थी कॉमा दामों को गिराने में सहायता की है। स्टॉप। जो लोग वाणिज्य और कारोबार में लगे हैं कॉमा वे और विशेषकर कपड़े और पटसन की बुनाई के कारोबार वाले मूल्यों में गिरावट आने से कुछ संकट में पड़ गए हैं। स्टॉप। इससे हमारे निर्यात से जो आय होती है उसमें भी कमी होने लग गई है। स्टॉप। हमारी सरकार स्थिति को बहुत ध्यानपूर्वक देख रही है जिससे इसका हमारे यहाँ के उत्पादन पर और लोगों को धंधा मिलने पर कोई बुरा प्रभाव न पड़े। स्टॉप। उसका विचार है कि मूल्यों को एक उचित स्तर पर ठहरा देने के लिए जो कार्रवाई आवश्यक होगी कॉमा वह करेगी। स्टॉप। इस बात की मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि एक नया उत्पादन मंत्रालय स्थापित किया गया है। स्टॉप। सरकार के कारखानों के उत्पादन का बड़ा महत्व है और इस काम के लिए एक नए मंत्रालय की स्थापना किए जाने से स्पष्ट है कि इस ओर विशेष ध्यान दिया जाएगा। स्टॉप। पैरा।
सरकार ने पिछले वर्ष संसद को आश्वासन दिया था कि समाचार पत्रों संबंधी विविध प्रश्नों पर विचार करने के लिए एक पत्र आयोग नियुक्त किया जाएगा। स्टॉप। आशा है कि सरकार निकट भविष्य में ही ऐसा आयोग नियुक्त करेगी। स्टॉप। ऐसा सोचा गया है कि संसद के सामने समाचार पत्र कानून जांच समिति की सिफारिशों से उद्भूत एक विधेयक उपस्थित किया जाए। स्टॉप। संसद का यह सत्र विशेष रूप से बजट का काम करेगा और दूसरे प्रकार के कानून बनाने के लिए शायद बहुत समय नहीं मिलेगा। स्टॉप। उन्नीस सौ बावन तिरपन के वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की आय व्यय का अनुमान पत्र पेश किया जाएगा और लोकसभा के सदस्यों को खर्च की मांगों पर विचार करके उनको पारित करना होगा। स्टॉप। अंतरकालीन संसद के अंतिम सत्र के बाद कोमा सौराष्ट्र पोर्ट डेवलपमेंट लेवी का निरसन करने के लिए एक अध्यादेश जारी करना आवश्यक हो गया था। स्टॉप। वह अध्यादेश आपके सामने एक नए विधेयक के रूप में आएगा और आपसे निवेदन किया जाएगा कि आप उस पर विचार करें और उसको पारित करें। स्टॉप। एक दूसरा अध्यादेश 1950 को जारी रखने के लिए जारी किया जाएगा। स्टॉप। पैरा। महोदय कोमा हमारे बीच आज पाकिस्तान के अध्यक्ष की उपस्थिति इस सुखद परिवर्तन का प्रमाण है। स्टॉप। व्यक्तिगत असुविधा के बावजूद उन्होंने गणराज्य दिवस समारोह देखने के लिए हमारा निमंत्रण स्वीकार किया और वे यहाँ पधारे हैं। स्टॉप। विदेशों के साथ महत्वपूर्ण संपर्क की दिशा में यह वर्ष चिरस्मरणीय रहेगा। स्टॉप। इस वर्ष बाहर से कई एक सम्माननीय महानुभाव हमारे देश में आए। स्टॉप। उनमें युगोस्लाविया के राष्ट्रपति कोमा चीनी लोकराज्य के प्रधानमंत्री कोमा श्रीलंका के प्रधानमंत्री और इंडोनेशिया के प्रधानमंत्री का मैं विशेष उल्लेख करना चाहूँगा। स्टॉप। इन महान नेताओं का स्वागत करना हमारा सौभाग्य था। स्टॉप। रूस कोमा चीन तथा अफगानिस्तान के सांस्कृतिक शिष्टमंडल भी इस वर्ष हमारे देश में आए। स्टॉप। इन शिष्टमंडलों को भारत में बहुत लोकप्रियता मिली। स्टॉप। ऐसे आगमनों और राष्ट्रों में सांस्कृतिक शिष्टमंडलों के आदान प्रदान की उपादेयता निश्चय ही बहुत अधिक है। स्टॉप। पैरा।
संयुक्त राष्ट्र संघ के आदर्शों में हमारी आस्था यथापूर्ण स्थिर है। स्टॉप। फिर भी कॉमा मेरे विचार से विभिन्न भूखंडों के राष्ट्रों द्वारा सामान्य समस्याओं पर विचार करने के लिए पारस्परिक विचार विमर्श कॉमा उस महान विश्व संगठन के उद्देश्य अथवा आदर्शों के प्रतिकूल नहीं। स्टॉप। एशिया और अफ्रीका के राष्ट्र इंडोनेशिया में अपना एक सम्मेलन कर रहे हैं कॉमा जिसमें वे निजी समस्याओं पर विचार करेंगे। स्टॉप। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि बोगोर सम्मेलन और प्रस्तावित जकार्ता सम्मेलन का आयोजन करने में भारत कुछ सहायता कर सका है। स्टॉप। यह सब कार्य निश्चय ही बहुत बड़े हैं कॉमा इनसे हमें आगे बढ़ने के लिए दृढ़ संकल्प और आत्मविश्वासी बने रहने की प्रेरणा मिलती है। स्टॉप। यह उस नए युग का आरंभ मात्र है जिस भू पर उतरने की हम प्रतिज्ञा कर चुके हैं। स्टॉप। जो महान कार्य हमने अपने ऊपर लिए हैं कॉमा उन्हें संपन्न करने के लिए भारत को अपने प्रत्येक नागरिक की सद्भावना कॉमा सहयोग तथा सहायता की अपेक्षा है। स्टॉप। यह अब प्रत्यक्ष होता जा रहा है कि लोगों में आशा तथा आत्मविश्वास की कमी नहीं और भारत के भविष्य में उन्हें पूर्ण विश्वास है। स्टॉप। ये शुभ लक्षण है। स्टॉप। अपने पिछड़े हुए और दलित भाइयों से दो शब्द कहकर मैं इस संदेश को समाप्त करता हूँ। स्टॉप। हम अपनी प्रतिज्ञाओं से मार्गदर्शन और उन उच्च आदर्शों से उत्प्रेरित हों कॉमा जिनका सदियों से भारत ने आदर किया है और जिनका फिर से स्मरण कराने के लिए महात्मा गांधी ने इतना गंभीर प्रयत्न किया कॉमा जो भारत में सच्चा कल्याणकारी राज्य स्थापित करने के लिए कटिबद्ध हैं। ऐसा कल्याणकारी राज्य बनाएंगे जिसमें प्रत्येक नागरिक को न केवल समान अधिकार और समान अवसर मिलेगा कॉमा बल्कि वह अपने देश के प्रति कर्तव्य का भी स्वेच्छा से पालन करेगा। स्टॉप। मेरी आज यह प्रार्थना है कि हमारा यह आदर्श ध्रुव तारे के समान हमारे पथ प्रदर्शन के लिए हमें प्रेरणा देने के लिए सदा हमारे सामने रहें। स्टॉप। मैंने यह प्रयत्न किया है कि संसद के इस सत्र में जो काम आपके सामने आएंगे उनमें से कुछ आपको बता दूं। स्टॉप। मुझे आशा है कि आपका परिश्रम हमारे देश के कल्याण के लिए सफल होगा और भारत गणराज्य की यह नई संसद मैत्रीपूर्ण सहयोग का एक उदाहरण उपस्थित करेगी। स्टॉप।